प्रियाव विध्यार्टियों आउनलाइन कक्षा में आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे 1945 से 2020 तक के मध्य अंतराश्टी राजनीती के उन पड़ावों के बारे में उन घटनाओं के बारे में जो बहुत ही महत्तोपून हैं और जिन्होंने अंतराश्टी राजनीती की द जिशा और दशा को ना केवल बहुत गहराई से प्रभावित किया वरन काफी हर्थ तक परिवर्तित भी किया सबसे पहला आता है 1945 का वर्ष जो की अंतराश्टी राजनीती के लिए अत्यंत ही महत्तोपून वर्ष माना जाता है 1945 में अनेक महत्तोपून घटनाएं हुई जि और विश्व के महाशक्तियों के सम्मी करण पूरी तरह से बदल गए जुट्य विश्वुद्ध का अंत होना अपने आप में एक महत्तोपून घटना थी 24 अक्टूबर 1945 को युए नो की स्थापना वो भी एक बहुत ही महत्तोपून घटना थी अमेरिका दोरा हिरोशिमा और नागासाकी पर परावनवम का प्रयोग उसने भी विश्व को बहुत गहरे तक प्रभावित किया और सबसे महत्तोपून बात यह होई कि अभी तक जो राष्ट अत्यंत शक्तिशाली थे जैसे कि जर्मनी, ब्रिटेन, प्रांस वो कमजोर हो गए और विश्व में दो न अत्यंतर राष्टी राजनीती को अपने गिरुप्त में ले लिया। उन्ने सो पैंतालिस के बाद के वर्षों में एक अन्य महत्मिं घटना घटी, एश्य और अप्रीका, तर लेटन अमेरिका के राष्ट एक एक करके स्वतंतर होने लगी। भारत उन्ने सो सैंतालिस में स 1949 में चीन एक सामेवादी राष्ट के रूप में सामने आया। ये घटना भी अपने आप में अत्यंतर महत्मुन थी। शीट युद में अमेरिका और सुवे संग का संगश नेरंतर चलता रहा, 1962 का क्यूबा संकट उसकी चरम सीमा थी। अगला महत्मुन बर्ष आता है 1985 का, 1985 का, जब अंतर राष्टी राजनीती फेर से बहुत तेजी से बदलने लगी। 1945 से 1985 की चार दशक शीट युद्ध के दशक थे। पर 1985 में सोवे संग ने नए राष्टपती गौरबच्वाए और उन्होंने अंतर राष्टी राजनीती को पूनु रूप से परिवर्थित क खोकला होता चला जा रहा था। अफगानिस्तान में लंबे समय तक सोवे संग की सिनाओं की उपस्तिती ने उसे कंगाल बना दिया था। और सोवे संग के अंदर असंतो शुत्पन हो गया था। में पूर्ण हो गया था जब सोवे संग पूरी तरह से तूट गया और सोवे संग नाम का राष्ट विश्व के नक्षे से लुप्त हो गया और उसका इस्थान सोवे तरूस ने लिया उसके उत्रादिकारी के रूप में तो 1991 का वर्ष्पी इस दरश्टी से बहुत से अब तक सुरक्षित अमेरिका के वर्ट टेट सेंटर पर आतंक वादियों ने जबर्दस्त हमला किया और वर्ट टेट सेंटर को द्वस्त कर दिया यहां से अमेरिका का एक मात्र महाशक्ति का दंब भी तूट गया और बहुत दुरुवे विश्रु का उद्य होने लगा वो भी बहुत ही महत्म कटना थी एक नए शक्ति चाली राष्ट के रूप में उबरा जापान प्रांस और चीन तथा भारत जैसे देश भी तेजी से आगे आने लगी लेकिन इन में से एक देश जो सबसे बड़ी महाशक्ति के रूप में उबरा वो था चीन धीरे धीरे च से दुश्मानी करो प्रतिस्पर्दा करो और स्वैम को एक महाशक्ति के रूप में स्थापित करो धीरे धीरे विश्र की परस्तितियां बदल रही थी वासा पेक्ट का अंथ हो गया था लेकिन नाटो अभी भी बना हुआ था ना के बल बना हुआ था वरन अमेरिका नाटो बनकर उद्रा है आज ही अमेरिका की राष्टपती ट्रंप ने चीन पर आरूप लगाया है कि चीन के वाइरस के कारण ही कोविड-19 के कारण करोना वाइरस के कारण आज 188 देशों में मानव जीवन खत्रे में पढ़ चुका है चीन अपने को रोना सिम्थी प्राप कर चु कर रहा है चीन चाहता है कि विश्व की एक मात्र महाशक्ती बन जाए इसके लिए वो चीन ताइवान और अमेरिका तीनों के साथ एक साथ टक्कर ले रहा है आज ही भारती प्राण मंत्री नाइंद्र मोदी ने सांग प्रास संग के पुनर गठन की मांग की है ताकि उसकी पिर से स्थापित हो सके तो आज हम 2020 में फिर से एक ऐसे दो राहे पर खड़े हैं जहां विश्व राजनीती के नए समिकरण पैदा हो रहे हैं अमेरिका के राशपती ट्रंप ने अमेरिका के पुराने गौरण को कुछ अत्तक हो दिया आज अमेरिका की शक्ति कम हो गई है अमेरिका और भारत कोरोना से पिड़े सबसे अधिक देश हैं और चीन ने अपने कोरोना पर काबू प्रा लिया है और चीन एक नई आर्थिक और आनितिक ततासैनिक शक्ति के रूप में उभर रहा है एक बार विश्व फिर दो राहे पर खड़ा है और आने वाले जो बश हैं वो अंतराश्टी राजिती के लिए अत्यांती महत्पुन सिर्द्ध होंगे जिनमें ये टैव होगा कि अब विश्रु की महाशक्ति कौन है यह अभी भी प्रश्ण है कि अमेरिका अपना वच्छे से काइम कर पाएगा यह चीन पूरी तरह से उस पर हाभी हो जाएगा भारत की क्या इस्तित रहेगी इन सारे प्रश्णों का जो उत्तर है वो आने वाले समय के गर्भ में हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद